Trade with Kamran Bawany. क्या आप स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करके पैसा कमाना चाहते हैं? तो हमारे ग्रुप को ज्वाइन करें। हम आपको देंगे बरवक्त और बेहतरीन मशवरे। हमारे पास अकाउंट खोलने और ग्रुप ज्वाइन करने के लिए इन WhatsApp नंबर पर राब्ता करें। Kamran Memon Bawany 0345 826 4499।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम कॉल मेंबर्स में Kamran Memon Bawany, आप देख रहे हैं यूट्यूब का चैनल सो क्लेम या ब्लेम नहीं है। Bazaar K Paow Ukhadne Se Bacha Liya, तैयारियां 95% मुकम्मल। आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। आ, लास्ट वीलॉग के अंदर हमने आपको बताया था कि एक खबर मार्केट को मुतासिर कर सकती है और वो खबर ये थी कि आ, नेशनल आ, जो आ, नेशनल कौमी सलामती का जो इजलास हुआ उसमें यही था कि कहीं इलेक्शन को पोस्टपोन ना किया जाए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी बात नहीं हुई जो कि पॉजिटिव बात हुई कि इलेक्शन ऑन टाइम होंगे। उसके बाद हमने देखा कि आ, ये खबर मार्केट के लिए बहुत अच्छा साइन था। फिर वीकेंड के ऊपर अगर हम देखें तो काफ़ी न्यूज़ जनरेट हुई जिसमें ईरान के हवाले से ईरान से सिफारती ताल्लुकात बहाल करने की मंजूरी दे दी और आ, देखा जाए तो जो वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी की दावत पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा उनतीस जनवरी को पाकिस्तान आएंगे। ये दो न्यूज़ पॉजिटिव थी जिसकी वजह से मार्केट ने पॉजिटिव ही रिएक्ट करना था। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो सुबह स्टार्टिंग तो मार्केट आपकी पॉजिटिव हुई, लेकिन फिर हमने देखा कि मार्केट के अंदर एक यानी कि नेगेटिविटी क्रिएट की गई क्योंकि वॉल्यूम्स बहुत डाउन थे। और जब कभी भी याद रखें कि वॉल्यूम्स कम होते हैं और मार्केट गिर रही होती है तो मार्केट आपकी शार्प तरीके से रिबाउंड करती है। ऑडियो कॉल के थ्रू हमने बता दिया था कि मार्केट का जो सपोर्ट लेवल है वो तिरसठ हज़ार है और बासठ हज़ार सात सौ का लेवल है। मार्केट आपकी बाउंस बैक कर जाएगी, लो वॉल्यूम के साथ डाउन रही है, मार्केट आपकी तिरसठ हज़ार पाँच सौ से लेकर चौंसठ हज़ार का लेवल टेस्ट करेगी। अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट बाउंस बैक हुई और चौंसठ हज़ार नब्बे तक गई मार्केट, आठ सौ आठ पॉइंट प्लस तक गई और इसके बाद तिरसठ हज़ार नौ सौ उनचालीस के करीब छः सौ सत्तावन पॉइंट के साथ पॉजिटिव क्लोज रही। वॉल्यूम्स दो सौ छियानवे मिलियन के हुए, दो सौ सतासी मिलियन के वॉल्यूम्स फ्राइडे वाले दिन, आज वॉल्यूम में भी थोड़ा इजाफा हुआ। फिर इसके साथ अगर हम देखें तो यानी कि मार्केट में काम भी बेहतर हुआ। अगर हम top volume leader, top gainers, decliner देखें जो आपके स्क्रीन के ऊपर है, वॉल्यूम के हिसाब से, प्राइस के हिसाब से काम हुआ। अगर हम सेक्टर वाइज पोजीशन देखें तो आज oil and gas sector आपका टॉप पे रहा 354 पॉइंट के साथ, जबकि सेकंड नंबर पे commercial bank, power generation, oil and gas, fertilizer, बाकी SECTORS में हमने पॉजिटिविटी देखी। नेगेटिव साइड पर देखें तो ऑटोमोबाइल, टेक्नोलॉजी, केमिकल्स, देखा जाए प्रॉपर्टी, इनमें हमने गिरावट देखी। अगर हम कुछ न्यूज़ के ऊपर नज़र डालें तो देखिए मार्केट के दौरान मार्केट जब आपकी डल चल रही थी और बिल्कुल एक लाइक क्लस्टर परफॉर्म कर रही थी तो उस वक्त काफ़ी दिनों से एक बात चल रही थी कि government plan to reduce यानी कि जो सर्कुलर डेट है उसको कम करने की बात सोच रही थी और आज यानी कि अनाउंस भी किया कि ओजीडीसीएल को तकरीबन देखा जाए तो गवर्नमेंट ने पावर SECTORS के लिए तकरीबन ढाई सौ अरब रुपए कैश जारी कर दी है। तो ये एक अच्छा था। और इसके अलावा गर्दिशी कर्ज़ों को तकरीबन देखा जाए तो गर्दिशी कर्जे जो थे साढ़े बारह सौ अरब रुपए यानी कि अरब रुपए जारी करने का फैसला, तवानाई के शोबे का गर्दिशी कर्जे कम करने के लिए साढ़े बारह सौ अरब रुपए जारी करने का फैसला। निगरान वज़ीर आज़म ने आईएमएफ से मंजूरी के लिए हिदायत जारी कर दी। आ, इसके, इसके साथ ही अगर हम देखें तो आईएमएफ शराइत पर अमल दरामद करते हुए गर्दिशी कर्जे यानी कि सेटल होंगे। ये सारी चीज़ें थी जिसमें पेट्रोलियम के लिए भी कुछ था ढाई सौ अरब रुपए और यानी कि तवानाई के शोबे के लिए अगर ओ जी डी सी एल वगैरह को भी देखें तो जिसमें पी पी एल को एक सौ पचास अरब जबकि जी एच पी एल को भी एक सौ सत्तर अरब और ओ जी डी सी एल को छः सौ अरब रुपए। इस तरह की न्यूज़ थी जिसके बाद ये एक टर्निंग पॉइंट था क्योंकि मार्केट एक लो वॉल्यूम के साथ गिर रही थी और फिर इस तरह की गर्दिशी कर्जों की खबर आई और जिसने मार्केट को एक टर्निंग पॉइंट दिया। और ये स्टॉक जो थे O G D C, P P L, P S O highly oversold percentage पे काम कर रहे थे, इसी वजह से इनमें अपर लॉक लगा, नौ नौ रुपए के कैप लगे, आपका पी एस ओ रिबाउंड हुआ पाँच तकरीबन पौने छः रुपये, five rupees eighty nine rupees. और जबकि अगर हम देखें तो रिफाइनरीज भी आपकी बैक कर गई क्योंकि एक SECTORS जब सही हो जाता है तो दूसरा SECTORS भी लाइन अप हो जाता है। रिफाइनरीज रिबाउंड हुई, इसके अलावा फिर फार्मास्यूटिकल्स में सेल थोड़ा रिबाउंड हुआ। जबकि AUTO SECTORS में देखें तो AUTO SECTORS दो दिन से मुसलसल परफॉर्म कर रहा था, इस वजह से आज हमने हायर साइड पे एक प्रॉफिट टेकिंग दी है। देखिए इसके अंदर एक घबराने वाली बात नहीं है, थोड़ी सी शॉर्ट प्रॉफिट टेकिंग नजर आई है। आपके स्क्रीन के ऊपर स्टॉक्स है जो कल हमने आपको यानी फ्राइडे वाले दिन आपके साथ शेयर किए थे, जिसमें परसेंटेज शेयर की थी कि ये इतने परसेंट ओवरसोल्ड है और ये बाउंस बैक कर सकते हैं, जिसमें शेल भी था, दीवान देखा जाए तो तारिक ग्लास, साजियो, बहुत सारे स्टॉक्स थे जो कि रिबाउंड भी हुए। अच्छा, पाकिस्तान में राइस एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ है 76 परसेंट, ये बेहतरीन है। Government plan to reduce industrial power tariff to boost economic address circular debt. और जबकि Pakistan economic to grow by two and two point five percent this year, यानी कि जो हमारा जीडीपी ग्रोथ है दो से साढ़े दो से ढाई तकरीबन रह सकता है। इसके साथ ही हुकूमती ज़र मुबादला के ज़खायर में साढ़े चार से साढ़े चार से बढ़कर आठ अशारिया दो अरब डॉलर हो गए। ये एक पॉजिटिव खबर थी। जुलाई जुलाई 2023 से मईशत दुरुस्त पर है, आईएमएफ का कहना था। पाकिस्तान में तवानाई के शोबे में इस्लाहात की ज़रूरत है। इसके साथ ही ये सारी जो गुड न्यूज़ थी जिसने मार्केट को एक बूस्ट किया और मार्केट एक अपसाइड की तरफ गई। पाकि REFINERY के हवाले से भी एक गुड न्यूज़ थी कि ग्रीन REFINERY का क़याम सऊदी अरब साइनोपेक को कायल करने की कोशिशें भी जारी है, जिसके बाद रिफाइनरीज के अंदर एक पॉजिटिव मूव बनी। इसके अलावा पाकिस्तान को पाकिस्तान Kuwait to setup one billion fund positive, जो ये जो वन बिलियन के जो FUND यानी कि सेटअप कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए, तो ये पॉजिटिव न्यूज़ थी। इसके इसके अलावा भी अगर हम देखें तो कुछ आईएमएफ के और मुतालबात भी थे जिनको पूरा भी करना है। आईएमएफ ने कहा कि जुलाई 2023 से पाकिस्तानी मईशत दुरुस्त पर है और पाकिस्तान की माशी सूरत बेहतर हो रही है। इसके अलावा टेक्सटाइल मसनूआत की बरामदात में सालाना देखा जाए और माहाना बुनियादों पर इजाफा, टेक्सटाइल मसनूआत बरामद से मुल्क को एक अशारिया चार सौ अरब डॉलर का ज़र मुबादला मौसूल। तो ये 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 भी पॉजिटिव यानी कि न्यूज़ थी मार्केट के अंदर। इसके अलावा इन्फ्लेशन थोड़ा सा बढ़ गया है, इन्फ्लेशन के हवाले से देखा जाए तो ये थोड़ा सा नेगेटिव है, जिसमें हमारा इंटरेस्ट रेट यानी कि थोड़ा सा रुक सकता है। इसके साथ ही थोड़ा सा आईएमएफ ने ये भी कहा कि डॉलर वॉलेटाइल हो सकता है और 322 तक यानी कि मूव कर सकता है जून तक। ये भी एक जैसे फोरकास्ट है, लेकिन अगर मामला बेहतर चलते हैं तो इंशाअल्लाह ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओवरऑल अगर हम इंटरनेशनल मार्केट की तरफ मूव करें तो इंटरनेशनल मार्केट में इस वक्त जो क्रूड OIL आपका ट्रेड कर रहा है, अगर देखा जाए तो तकरीबन 73 डॉलर और 73 डॉलर और 37 के पास ट्रेड कर रहा है, 73 डॉलर 64 के पास ट्रेड कर रहा है। क्रूड OIL आपका 74 से लेकर 77 तक जा सकता है, क्योंकि gold silver में थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ है। जब कभी gold silver डाउन होते हैं तो आपका OIL बढ़ जाता है। तो gold silver इस वक्त गोल्ड जो चल रहा है आपका दो हज़ार सत्ताईस एक डॉलर पचपन सेंट माइनस है, जबकि सिल्वर चालीस सेंट माइनस है, बाईस तीस पे चल रहा है। Gold silver highly oversold है और बाउंस बैक कर सकते हैं, जबकि डॉलर इंडेक्स में गिरावट हो सकती है और इंटरनेशनल मार्केट में OIL आपका अपसाइड की तरफ जा सकता है। Resistance level and support level आपके स्क्रीन के ऊपर है। चौसठ हज़ार एक सौ छियासठ हमारा रेजिस्टेंस लेवल होगा, तिरसठ हज़ार चार सौ उनहत्तर हमारा यानी कि सपोर्ट लेवल है। मार्केट 325 पॉइंट इस वीक के जो कभी स्टार्ट ही हुआ है ओवरसोल्ड है और साल के हिसाब से ग्यारह हज़ार तीन सौ तेईस मार्केट ओवरबोट की साइड पे बढ़ गई है, क्योंकि मार्केट में साढ़े दस हज़ार का लेवल था, अब तकरीबन ग्यारह हज़ार तीन सौ तेईस हो चुकी है। इसके साथ ही अगर हम मार्केट की परसेंटेज की बात करें तो मार्केट की परसेंटेज के हिसाब से जो सुबह जो फ्राइडे वाले दिन परसेंटेज बताई थी 45% थी और अब मार्केट ने आज इसको थोड़ा करेक्ट करके दोबारा 53 परसेंटेज अचीव कर ली है। और फिर प्लस पॉइंट ये कि मार्केट ने ब्रेकआउट लेवल दे दिया है, जो कि तिरसठ हज़ार सात सौ का लेवल बनता था और मार्केट तिरसठ हज़ार नौ सौ से अबव क्लोज रही है। पॉजिटिव साइन है कि मार्केट अपना 95 परसेंट यानी कि तैयारी मुकम्मल कर चुकी है अपसाइड के लिए। अगर हम आ, इसको देखें, ये डेली बेसिस पर हम ये आपको शेयर कर रहे होते हैं ताकि आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड हो। अच्छा, इसके अलावा अगर हम शॉर्ट ग्राफ के हिसाब से देखें तो देखिए शॉर्ट ग्राफ के हिसाब से मार्केट ने आज एक लेवल अचीव किया तिरसठ हज़ार छः सौ और सात सौ का लेवल, जो कि मार्केट ने इससे ऊपर क्लोजिंग दी है। तो ये मार्केट ने अपनी जो एक रिकवरी का ट्रेंड चल रहा था लोअर साइड से बासठ हज़ार चार सौ से, तो आज मार्केट आपकी तेजी के ट्रेंड में दाखिल हो चुकी है। मार्केट में जो स्टॉप लॉस बनता है हमारा वो बनता है तिरसठ हज़ार देखा जाए पाँच सौ का लेवल बनता है, यानी पाँच सौ का लेवल बनता है इंपॉर्टेंट स्टॉप लॉस। अगर ये लेवल ब्रेक होगा तो मार्केट दोबारा आपकी यानी कि मंदी की तरफ, करेक्शन की तरफ मूव कर जाएगी। अदरवाइज तिरसठ हज़ार पाँच सौ या चार सौ पाँच सौ का लेवल ब्रेक नहीं करती है मार्केट, तो मार्केट का जो पहला टारगेट अचीव हो रहा है वो चौसठ हज़ार चार चौसठ हज़ार देखा जाए तो पहला टारगेट होगा चौसठ हज़ार सात सौ और दूसरा टारगेट होगा छियासठ हज़ार एक सौ का लेवल, यानी कि ये मार्केट का लेवल होगा। इसी तरीके से अगर हम थोड़ा सा लॉन्ग चार्ट के हिसाब से देखें तो देखिए पिछले 16 दिन से मार्केट आपकी एक रेंज बाउंड परफॉर्म कर रही थी पैंसठ हज़ार तीन सौ से लेके बासठ हज़ार चार सौ के दरमियान, क्योंकि हमने देखा कि फर्स्ट जनवरी को बाईस सौ पॉइंट का इजाफा हुआ था और उसके बाद मार्केट आपकी एक डल हो गई थी, बीच में दो सेशन खाली प्लस गए थे, एक 300 पॉइंट प्लस और एक 700 पॉइंट प्लस, लेकिन उसके बाद तकरीबन माइनस ही। लेकिन मार्केट का जो इंपॉर्टेंट लेवल आ रहा था वो यही था कि बासठ हज़ार चार सौ का लेवल, अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट ने उस लेवल को सस्टेन किया, फिर मार्केट ने रिकवरी ली और फिर आज के दिन में जो तिरसठ हज़ार छः सौ का लेवल ब्रेक किया है तो मार्केट ने तेजी जो अपनी तैयारी थी वो 95% मुकम्मल कर ली है। अब जो आने वाले लॉन्ग ग्राफ के हिसाब से अगर हम देखें तो मार्केट का जो लॉन्ग स्टॉप लॉस बनता है वो बासठ हज़ार छः सौ का बनता है और मार्केट का जो तेजी का ट्रेंड यानी कंटिन्यू है और पहला टारगेट अचीव होगा छियासठ हज़ार पाँच सौ और दूसरा टारगेट होगा सत्तर हज़ार। तो आपने बासठ हज़ार छः सौ स्टॉप लॉस को यानी कि फिक्स रखना है। ये लेवल ब्रेक हो तो ये टारगेट अचीव नहीं होंगे। अगर ये लेवल ब्रेक नहीं होता है तो छियासठ हज़ार भी ब्रेक यानी अचीव होगा और छियासठ हज़ार मेंटेन करने के बाद सत्तर हज़ार भी अचीव होगा। तो इंशाल्लाह मार्केट ने एक अच्छी क्लोजिंग दी है और इंशाल्लाह हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट आपको एक बेहतर मौका देगी। अच्छा, इसके अलावा कुछ स्टॉक्स हैं आपके स्क्रीन के ऊपर जो हाईली ओवरसोल्ड है और जो मूव कर सकते हैं अपसाइड की तरफ, जिसमें फर्टिलाइजर भी है, जिसमें रिफाइनरीज भी हैं और भी बहुत सारे ये वो स्टॉक्स हैं जो इंशाल्लाह मूव कर देंगे। और बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो परसेंटेज के लिहाज से बहुत ज़्यादा यानी कि यानी ओवरसोल्ड पे परफॉर्म कर रहे हैं, जिसमें फूड सेक्टर है आपका, फार्मास्यूटिकल्स है, आपकी CEMENT सेक्टर है, STEEL सेक्टर है। लेकिन आ, उनको अगर हाईलाइट नहीं किया तो इसका मकसद ये नहीं कि वो परफॉर्म नहीं करेंगे, वो भी परफॉर्म करेंगे। जिस जिसमें वॉल्यूम जनरेट होता जाएगा वो परफॉर्म करते जाएंगे। O G D C and P P L आपके परफॉर्म आज अल्हम्दुलिल्लाह कैप लगे, कल के दिन आपने कोशिश ये करनी कि हायर पर अगर ये चार पे पांच पे प्लस होते हैं तो बढ़ चढ़ कर ना लीजिएगा। Long graph no doubt positive है, लेकिन हायर साइड से प्रॉफिटिंग आ सकती है, क्योंकि मार्केट का जो ट्रेंड इस तरह से कि रोजाना अगर किसी आइटम में कोई अगर एक कैप लगता है तो दूसरे दिन डेढ़ कैप पर या पौने दो कैप के ऊपर सेलिंग या प्रॉफिटिंग आ जाती है। तो आपने कोशिश ये करनी कि प्रॉफिटिंग के ऊपर खास यानी तवज्जो देनी है। और OIL SECTORS के अंदर कल के दिन REFINERY SECTORS आपका जो है यानी देखा जाए तो टेक्नोलॉजी थोड़ा सा फार्मास्यूटिकल्स और जो मिक्स स्टॉक्स है इंशाल्लाह परफॉर्म करते हुए नजर आएंगे। स्पेशल ग्रुप में आज भी हमने बहुत सारी चीज़ें गाइडलाइन देते रहे, बताते रहे और मार्केट में अल्हम्दुलिल्लाह हमने देखा कि मार्केट ने वैसे ही परफॉर्म किया। इस बार अगर हम परफॉर्मेंस देखें आ, बदले की और फ्यूचर की, तो बदला इतना ज़्यादा नहीं है मार्केट के अंदर, और फ्यूचर में भी अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं है फ्यूचर के अंदर, क्यों फ्यूचर में भी यानी पोजीशन बहुत कम है। उसमें ज़्यादातर अगर हम पोजीशन देखें कुछ इसके अंदर ज़्यादा है, जैसे एयरलिंक में ज़्यादा है, नेटसॉल में ज़्यादा है, टीपीएल प्रॉपर्टीज़ में ज़्यादा है, जबकि साइड बोर्ड में अगर हम देखें तो बीएनएल में और जीएचएनआई में और टीएसपीएल में, इनमें थोड़ी सी पोजीशन ज़्यादा है। बाकी में भी पोजीशन नॉर्मल एवरेज के हिसाब से, तो उसमें ये रोल ओवर वीक आपका प्रेशर वाला नहीं होगा इंशाल्लाह। ये वीक आपका रोल ओवर वीक बेहतरीन हो सकता है, क्योंकि पिछले पंद्रह दिन मार्केट ने अपने आप को कंसोलिडेशन फेज में रखा है। तो अच्छे स्क्रिप्ट लें, स्टॉप लॉस के साथ TRADING करें, स्पेशल ग्रुप से जुड़े रहें, टाइम बाय टाइम स्टॉक आपको बताते रहेंगे, गाइड करते रहेंगे और आइडियाज देते रहेंगे। ठीक है जी, शुक्रिया। Kamran Memon Bawany, अल्लाह हाफिज़।